यूपी विधासवा चुनाब में बीजेपी को 2017 की तरह फिर से 2022 में प्रचंडी जीत मिली वही विपक्ष पार्टियों को हार का सामना भी करना पड़ा हार के बाद बिपक्ष पार्टियों अवनजन नहीं आ रही है साथी अकलेश वियादब ने हार के बाद कोई बयान भी नहीं दिया है अकलेश वियादब पुरी तरीके से खामोश हो गई है तो क्या इस खामोशी की वज़ा सपा की कोई खास रण निती है या अकलेश वियाद अपनी हार को स्विकान नहीं कर पा रहे हैं। सभी दल खामोश हैं। सभी में बीजेपी कैसे जीती इस पर विचार किया जाना चाहिए। सभी पर साथ मौरे ने ट्वीट करके कहा कि बैलेट पेपर के मतदान में समाजबादी पार्टी 304 सीट पर जीती है। जबकि भाजपा मातर 99 पर लेकिन EVM से मतों की गिनिती में भाजपा चुनाब जीती ही। इसका मतलब है कि कोई न कोई बड़ा खेल हुआ है। लेकिन सवाल ये है कि अपनी नाकामी को छिपाने के लिए EVM पर सवाल करके क्या सभाज जीत जाएगी। नतीजे 10 मार्च को आ चुके हैं लेकिन सभाज की तरफ से अभी तक कोई मन्तह नहीं किया गया। महीं अखलेश श्यादव होली के बाद कारेकरताओं के साथ बैटक करने जा रही हैं। महीं राष्ट्य लोगदल के अद्यक्ष चौधरी जैन सिंग ने विदानसब अचुनाब खत्म होते ही बड़ा फैसला लिया। जैन चौधरी ने विदानसब अचुनाब में मिली हार के बड़ा फैसला लेते हुए। एक ट्वीट में आरोप लगाया कि उत्रप्रदेश विदानसब अचुनाब के दोरान मीडिया द्वारा जातिवादी, दुएश्पून, वाग्रणित रवई अपना कर अंबेट कर बादी बसपा अंदुलन को नुकसान पहुँचाने का काम किया गया। उन्होंने कहा कि सालत में पार्टी प्रवक्ताओं को भी नई जिम्यदारी दी जाएगी। गौर्तलब है कि 403 विधानसवा सीटों पर हुए चुनाब में वसपा का केवल एक उमीदबार विजाई हुआ। योपी विधानसवा चुनाब में हार के बार विपक्षी पार्टियों में खामोशी देखी जा रही है। साथ ही अखलेश शादव की तरफ से अब तक कोई बयान सामने नहीं आ रहा। जिसको लेकर सवाल भी खड़े हो रहे हैं। क्या सपा मुखिया अखलेश शादव हार को सुविकार नहीं कर पा रहे है। जा खामोश रहकर कोई रड़नीती बनाने के तयारी कर रहे हैं। जोरो रिपोर्ट आर नाइन न्यूज।